इन सर्दियों में बनाएँ एकदम नई egg curry की रेसिपी, वो भी घर के ही रखे सामान से। तो बिल्कुल भी मिस ना करें इस egg curry की रेसिपी को, ये बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट होने वाली है। रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
अगर आपको मेरी recipes अच्छी लगती हैं तो channel को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
अंडे की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम अंडों को बॉईल कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे छः एग्स लिए हैं जिन्हें मैंने बॉईल कर लिया है। अंडे उबल जाने का जो साइन होता है वो यही होता है कि आप देख सकते हैं हमारे जो अंडे हैं उन पर क्रैक्स आ जाते हैं। तो आप समझ जाए कि जो हमारे अंडे हैं वो बहुत ही अच्छे से बॉईल हो गए हैं, ज़रूरत नहीं है और बॉईल करने की। गैस को आप ऑफ़ कर दें और इसे हम सीधा गर्म पानी से ट्रांसफ़र कर देंगे ठंडे पानी में। हो सके तो चिल्ड पानी का इस्तेमाल करें, उससे क्या होगा, हमारे जो अंडे हैं, जो अंडों का एग योक होता है ना, वो बिल्कुल भी काला नहीं पड़ता है, वो पीला का पीला रहता है। अगर आप उन्हें गर्म पानी में ही छोड़ देंगे तो वो काले से हो जाते हैं। तो इमीडिएटली आप इसे ठंडे पानी में ट्रांसफ़र कर दें और अंडों का छिलका निकाल के इन्हें अलग रख दें। और अब हम अंडों को फ्राई कर लेते हैं। तो इसे हम फ्राई करने के प्रोसेस में ले चलेंगे। उससे पहले हम क्या करते हैं, इन सभी अंडों पर प्रिक कर देते हैं टूथपिक से। तो टूथपिक से या नाइफ़ से या इसे फोक से आप इस तरह से प्रिक कर दें। इससे क्या होगा, जब हम इनमें छेद कर देते हैं, एक तो ये अच्छे से फ्राई भी हो जाएँगे, प्लस इनमें अच्छे से मसाला जाएगा ग्रेवी का, तो वो बहुत अच्छा फार्मूला है। अब हम यहाँ पे पैन को गर्म कर लेंगे और इसमें एक बड़ा चम्मच जितना सरसों का तेल डाल देंगे। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल ले सकते हैं और तेल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल जैसे ही गर्म हुआ है, हमने इसमें सारे अंडे डाल दिए हैं और आप एकदम पीछे हो जाएं अंडे डालने के बाद, क्योंकि बहुत ज़्यादा छटकते हैं, और उसके बाद आप इन्हें फ्राई करें। अब हम इसमें डाल देते हैं लाल मिर्च पाउडर। तो आधा छोटा चम्मच जितना हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं और साथ ही में डाल देते हैं हल्दी पाउडर थोड़ा सा। इससे क्या होगा, इन पे कलर अच्छा आ जाएगा और जब इन पे जो क्रिस्प सी एक लेयर आती है ना, उसकी वजह से अंडों पे बहुत ही अच्छा कलर आ जाता है लाल मिर्च और हल्दी डालने से। अंडे हमारे जब तक अच्छे से फ्राई ना हो, आप इन्हें इस तरह से हिलाते हुए फ्राई कर लें। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे फ्राई नहीं करें अंडे को। तो यहाँ पे हमारे जो एग्स हैं अच्छे से फ्राई हो गए हैं, ये देखिए, इन्हें हम साइड में रख देते हैं और अब बनाते हैं मसाला। मसाला बनाने के लिए हम एक कढ़ाई गरम कर लेंगे और इसमें दो बड़े चम्मच जितना तेल डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पे सरसों के तेल की जगह पे रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। इसमें हम डाल देते हैं दो medium साइज़ की प्याज स्लाइजेस में कटी हुई, तो रफली चॉप की हुई प्याज डाल दें, सात से आठ लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल दें और इसे हम फ्राई कर लेते हैं जब तक ये हल्का सा गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। तो आपको सारी चीज़ों को रफली ही चॉप कर लेना है क्योंकि हम इसे बाद में पीसने वाले हैं। आप देख सकते हैं प्याज का हल्का सा कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें डाल देते हैं अपना टमाटर। तो दो छोटे साइज़ के टमाटर को मैंने रफली ही चॉप कर लिया है। सारी चीज़ों को आपको रफली चॉप करना है। साथ ही में डाल देते हैं नमक। तो थोड़ा सा इसमें नमक भी डाल देते हैं क्योंकि हम इस मसाला को अभी बहुत अच्छे से भूनने वाले हैं। नमक डालने के बाद इसे हम स्टर कर देंगे।
इसमें आपको अभी सूखे मसाले नहीं डालने हैं, खड़े मसाले बिल्कुल नहीं डालने हैं, बस आपको इन्हें ही इस तरह से फ्राई कर लेना है। अब हम इसे कवर कर देते हैं ताकि हम इसे अच्छे से सॉफ्ट कर सकें। तो लो फ्लेम पे इसे एक मिनट के लिए कवर कर देंगे और एक मिनट बाद ढक्कन हटाकर इसको एक बार चला देते हैं। टमाटर अभी हमारा सॉफ्ट नहीं हुआ है तो अभी हमें इसे और पकाना होगा। चलाने के बाद ढक्कन को हम वापस से बंद कर देते हैं और एक मिनट के लिए इसे और पक जाने देंगे। एक मिनट बाद ढक्कन हटाएँगे और पहले हम इसे स्टर कर लेते हैं। अभी हमारा ये जो मसाला है और कुक होगा तो उसके लिए हम इसमें पानी डालेंगे और पानी डालकर इसको हम और पका लेंगे। तो ज़रा सा इसमें पानी डाल देते हैं एक चौथाई कप जितना और इसे मिक्स कर देंगे और इसे ढक के हम और पका लेते हैं ताकि टमाटर और सॉफ्ट हो जाए। ध्यान रखें हम इस मसाले को बहुत ही अच्छे से पहले ही पका लेंगे, बाद में ये बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा भुनने में। तो थोड़ी देर के लिए मैंने इसे कवर कर दिया है जब तक इसका पानी नहीं चले और आप देख सकते हैं इसने तेल छोड़ दिया है। बस इतना ही इसे हमें भूनना है। गैस को हमें ऑफ़ कर देना है और इसे चला लें पहले। जैसे ही ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम इसे पीस लेंगे। पीसने के लिए आप इसे सीधा ब्लेंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर दें सारे मसाले को और इसे हम ब्लेंड कर लेंगे थोड़ा सा पानी डालकर। ढक्कन को बंद कर देते हैं और इसे पीस लेंगे। बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बना के इसका तैयार कर लेंगे। तो इसे हम पीस लेते हैं अच्छे से। मसाला पिस जाने के बाद आप चेक कर लें कि जो हमारा मसाला है वो अच्छे से पिसा है या नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाला हमारा अच्छे से पिस गया है, बिल्कुल स्मूथ हो गया है, मसाला हमारा बिल्कुल तैयार है। तो सेम कढ़ाई को वापस से गर्म कर लें और इसमें तेल डाल देते हैं दो बड़े चम्मच। तो ये पूरी रेसिपी मैं सरसों के तेल में बना रही हूँ, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। साथ ही में डाल देते हैं सबसे पहले इसमें काली मिर्च सात से आठ, दो से तीन इसमें लौंग डाल देंगे। थोड़े से इसमें खड़े मसाले जाएँगे इस टाइम पर और दो इसमें डाल देते हैं हरी इलायची। तो एकदम चुनिंदा मसाले ही डालेंगे, जो मैं डाल रही हूँ आपको वही इस्तेमाल करने हैं। एक छोटा चम्मच डाल देते हैं जीरा और थोड़ी सी हींग डाल देते हैं फ्लेवर के लिए। अब ये मसाले डालने के बाद इसमें हम ये मसाला डाल देते हैं जो हमने तैयार किया था। अंडे की सब्ज़ी सरसों के तेल में बहुत ही अच्छी बनती है। तो हमने ये जो मसाला बनाया है इसको हम एकदम स्टर कर देंगे क्योंकि ये चिपकेगा और बहुत ही डेलिकेटेड हो जाता है ये मसाला, क्योंकि हमने इसको बहुत पहले ही इतना अच्छे से भून लिया है। और यहाँ पे मसाला को हमने स्टर कर दिया है। अभी हम इसमें पानी डाल देते हैं ताकि ये चिपकना बंद हो जाए। तो थोड़ा सा मिक्सी को हिला के पानी डाल दें इसमें, क्योंकि मिक्सी में बहुत सारा मसाला लगा हुआ रहता है, उसी को रिंस करके डालें। इसे पहले हम स्टर कर लेते हैं और उसके बाद हम इसमें सूखे मसाले डालकर इसको भून लेंगे अच्छे से। भूनने में ज़्यादा समय तो नहीं लेगा, लेकिन इसमें सूखे मसाले जाएँगे तो उन्हें हमें भूनना होगा। सबसे पहले थोड़ा सा हल्दी डाल दें, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे या फिर अपने स्वाद के हिसाब से डालें और आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच डाल देंगे ज़ीरा पाउडर।
तो इसे हम पहले चला देते हैं, इसमें मिक्स कर दें मसाले को। आपने देखा हमने जो मसाले की क्वांटिटी है वो बहुत ही कम इस्तेमाल करी है। इस रेसिपी में जो मसाले हैं वो बहुत ही कम जाएंगे, एक तो कम भी जाएंगे, उनकी जो क्वांटिटी है वो भी कम रहेगी। तो हमारी रेसिपी को यही चीज़ यूनिक बनाएगी कि हमें सारी चीज़ें थोड़ी हिसाब से लेनी है इसमें। तो यहाँ पे इसे हम कवर कर देते हैं दो से तीन मिनट के लिए और इसे भुन जाने देंगे। आप इसे लो फ्लेम पर ही भूनें क्योंकि ये मसाला बहुत ही डेलिकेटेड है, एकदम बेस में चिपकता है। तो बस आपको इसे लो फ्लेम पर ही अच्छे से भून लेना है। आप देख सकते हैं मसाले का जो कलर है थोड़ा सा चेंज हो गया है। अब हम इसमें डाल देते हैं पानी। तो यहाँ पे डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं हम। आप ग्रेवी की कंसिस्टेंसी अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन इतना पानी आपकी जो ग्रेवी है वो एकदम परफेक्ट बनाएगा। तो डेढ़ कप पानी डालने के बाद स्वाद के हिसाब से नमक डालें इसमें और इसे पहले हम मिला देते हैं अच्छे से। गैस को आप हाई कर दें ताकि इसमें जल्दी से उबाल आने लग जाए और इसमें हम अंडे भी डाल देते हैं इसी स्टेज पे। तो फ्राई किए हुए हम अपने सारे ये एग्स डाल देंगे। आप चाहें तो एग्स को बीच में से कट करके भी डाल सकते हैं, जैसे आप खाना पसंद करते हैं वैसे डालें। अंडे डालने के बाद पहले हम इसे मिक्स कर देते हैं अच्छे से। अभी हमें इसे पकाना होगा। तो अंडे तो ज़्यादा सॉफ्ट करने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस हमें इसकी ग्रेवी को ही पकाना है। तो इसे हम पाँच से छः मिनट के लिए ढक देंगे medium फ्लेम पर। छः मिनट बाद मैंने इसका ढक्कन हटाया है और हमारी ये जो ग्रेवी है अच्छे से पक गई है, अच्छे से कुक हो गई है। आप देख सकते हैं इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो भी अच्छी आ गई है और ठंडी होने के बाद ये थोड़ी डार्क भी हो जाएगी। और यहाँ पे गैस को मैंने ऑफ़ कर दिया है और ऑफ़ करने के बाद हम इसमें Garam masala डाल देते हैं थोड़ा सा। साथ ही में जाएगी इसमें थोड़ी सी Kasrui methi, एक छोटा चम्मच जितनी Kasrui methi को पहले ड्राई रोस्ट करें और फिर हाथों से उसे क्रश करके ऐड करें। साथ ही में डाल देते हैं लास्ट में ये हरा धनिया, जो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। Kasrui methi और हरा धनिया दोनों का इस्तेमाल करें इसमें और Garam masala एकदम लास्ट में जाएगा, बहुत थोड़ा सा। तो ये तीनों चीज़ें डालने के बाद इसको हमने मिक्स कर दिया है अच्छे से और हमारी ये जो रेसिपी है सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो इसे हम सर्व भी कर लेते हैं। गर्मा गर्म आप इसे राइस के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं, ये बहुत ही ज़्यादा यमी लगती है। I hope आपको आज के डिफरेंट तरीके से बनने वाली egg curry की रेसिपी पसंद आई होगी और ज़्यादा सोचने की ज़रूरत तो बिल्कुल नहीं है इस रेसिपी को देखने के बाद। आज ही इसे ट्राई करें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।